Hello everyone, कैसे हैं आप सब? अभी कुछ एकदम अलग वीडियो बनानी की कोसिस कर रहा हूँ जिसमें last हमने वीडियो बनाई थी कि पोर्टफोलियो को हेज कैसे किया जाता है फिर हमने बनाई थी कि जो आप लोगों के मन के में सवाल आता है कि क्या हम अपने पोर्टफोलियो के स्टॉक को बेच दें या कुछ स्टॉक को बेच दें वो वीडियो बनाई थी तो ये सब लाइब्रेरी में रखने लाइक वीडियो है आप लोगों का प्यार भी मिला और आज उसी करम में एक next वीडियो बनाई है जो आप लोगों की काफे सारे सवाल आ रहे थे कि कितने stock एक portfolio में होने चाहिए बिल्कुल सही जवाब है क्योंकि हर लोगों के लिए इसका अलग-अलग answer हो सकता है कैसे जानेंगे सब कुछ फ्री हो तभी देखिएगा लास्ट तक देखिएगा तो समझ में आएगा आधा नौलेज हमेशा डेंजर करता है मैं मुकुल अगरवाल आपका आफी के यूटूब चैनल में स्वागत करता हूँ जो भी नए लोगों चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकॉन हिट कर ले जिससे सारी अपडेट मिलती रहे और ट्वीटर टेलिग्राम से जुरे रहे तो आपको सब मार्केट की ब्रेकिंग न्यूज सबसे पहले मिलेगी और राप के सारे आठ बजे का सो ये सारे दस से अब चेंज होके सारे आठ हो चुका है जहां हम देते हैं दो से तीन ट्रेट और आप नेक्स्ट डेग पैसा कमा सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं कितने स्टॉक होने चीए एक पोर्टफोलियो में करेक्ट अब सवाल अच्छा है लेकिन सही नहीं है सर्प्राइज होगे जानेंगे यह बहुत महनत लगती है अगर कंटेंट यूसफुल लगे तो लाइक का बटन दबाईएगा क्योंकि यह सब चीजे पेड कंटेंट में भी लोगों को नहीं मिल पाती है देखिए हर इंसान अपनी कैपेसिटी के अनुसार इंवेस्ट करता है कोई दो लग, कोई बीस लग, कोई दो करो, कोई बीस करो और हर इंसान की सोच, रिस्क, टार्गेट, गोल सब अलग-अलग होते है इसलिए वहाँ पर सिर्फ यह सवाल पूछ लेना कि कितने स्टॉक रखें यह कभी सही नहीं हो सकता क्योंकि कोई भी पोर्टफोल्यो, उस आदमी की सोच, उस आदमी के रिस्क, उस आदमी की कैपसिटी, उस आदमी के गोल के अनुसार होगा correct तो यानि रिस्क, कैपसिटी, समझेंगे, तभी सही सवाल का सही जवाब मिल पाएगा अब इसमें मुझे personally एक काफी real data देखने को मिला, real data मैं बात कर रहा हूँ, जो Indian investor चाहे stock market में करते हो, या Mitchell fund में करते हो, portfolio बनाने क्लियर, और उसमें मेरी आखें खुली की खुली रहा गई, क्योंकि बहुत सारे portfolio का size ऐसा था, कि वो size नहीं था, full के गुबारा था, yes, full के investment कम और वहाँ पे एक एक portfolio में 50-50 share लेके बैठे थे, क्योंकि आपको पता है, कि मैं आप लोगों का portfolio भी check करता हूँ, एक small fee लेकर portfolio भी बना के देता हूँ, तो वो मेरे लिए stock था, और उसमें जो सबसे उससे भी बड़े जटके की बात थी, सरे सरे share, penny stock भरे वें, small cap भरे लेकिन मजे की चीज फसने के बाद भी entry उनकी next small gap या उसी तरह के risk share में हो रही है, और यही पर कहानी नहीं रुखती है, 10% portfolio तो ऐसे थे, जहाँ पे 100 से जादा stock भरे वे थे, तो यह तो जटका लगने की बात है, आपको भी सच जटका लग रहा हो, क्योंकि यह बहुत गल रहे हैं, उनकी tracking जरूरी है, उनकी समद जरूरी है, उनकी research जरूरी है, और इतने ज़्यादा stock तो मेरे भाई, Mitchell fund की company भी नहीं रखती है, अपने portfolio में, जबकि उनके पास professional fund manager होते हैं, research staff होते हैं, तो वहाँ पे एक individual के लिए इतने ज़्यादा stock में invest करने का मतलब यही है, कि वो बस भेर चाल में जले जा रहे हैं, किसी नी बोला ये खरीद लो, किसी ने कहा वो खरीद लो, किसी ने कहा वो खरीद लो, कि नहीं, तो चलिए पहले आप बताएं कि आपके portfolio में कितने share है comment box में, मैं देख रहा हूँ आपके comment को, और मैं देखना चाहूंगा, कि आप इमानदारी से सही जवाब देते हैं या नहीं, क्योंकि आपका जवाब बहुत लोगों की life को बदल सकता है, इसलिए बीना सोचे, बीना समझे comment box में, जरूर इमानदारी से जवाब दे, अब देखे, जाधतर investor का focus small cap, mid cap stock में होता है, जिन्हें especially जो अभी तेजी दिख रह और हम गुस गए, वो सबसे गलत है, क्योंकि एक तो उनकी entry होती है, सबसे लेट, सबसे लेट, क्योंकि वो काफी आगे जा चुका होता है, अब इसमें जो सबसे master stroke कह लीजिए, star mark, यानि most important point, कि जब आप एक portfolio create करते हैं, तो उस portfolio में जब different stock डालते हैं, तो एक stock की value, आप से 6% से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा, जो Warren Buffett sir है, उनके जो guru है, Benjamin Graham, जो उनने intelligent investor लिखी थी, उनका कहना है, कि portfolio कभी भी diversified होनी चाहिए, और वहाँ पर 10 to 30 stock से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, diversified का मतलब, अलग-अलग sector से जूरी चीज़ें होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि banking के से लिए तो पूरा banking भर लिया, ऐसा नहीं कि pharma के लिए तो पूरा pharma भर लिया, या फिर 70% pharma कर लिया, 30% ऐसा नहीं, diversified होनी चाहिए, अब यहाँ पर कुछ factor समझना जरूरी है, क्योंकि सब की सोच, सब के विचार अलग सबसे पहले बात, आप कैसा risk लेना चाहते हैं, कोई कहते हैं, भाई मैं बिलकुर risk नहीं लूँगा, चाहे मुझे 10 years के लिए ही जाना हो, बट मैं risk नहीं ले सकता, मेरी cap एस यकिनी है, तो वहाँ पर आपको blue chip stock, यानि large cap के साथ जाना चाहिए, जो कहते हैं मैं medium risk उनके लिए mid cap, small cap का combo है, क्यूं? risk के साथ return, और risk है, तो return है ही मेरे भाई, तो आप risk लेना चाहते हैं, तो return भी आपको मिलेगा, तो दोनों equally balance होता है, अब यहाँ पर होती है, आपकी सोच के अनुसार पहले, तो कहानी कि आप कहा जा रहे हैं, अब यहाँ पर कुछ summary लेत 10 to 30 stock होने चाहिए, लेकिन अब यहाँ पर again, अलग-अलग कहानी है, अलग-अलग यानि अगर आप beginner हैं, तो 10 plus stock से सुरू कीजिए, अगर आप experienced हैं, तो ही 20 to 30 के segment पर जाएए, नए नए आये हो, 10 से जादा मत रखो, 10, 11, 12, लेकिन जब आप experienced हो, तो 20, 30 जा सकते हो, experience होने लेकिन अब एक research क्या बताता है, जिसको मैं chart के साथ बताऊंगा, कि 15 to 20, एक ideal number होता है, अगर आपके portfolio में 15 से 20 stock हैं, तो यह ideal number है, with good diversification, जहाँ पे आपके सामने ये chart साफ दिखा रहा है, कि कैसे कैसे risk घटता जा रहा है, 15 से 20 stock आने के बाद, लेकिन आप गौर करो, 20 stock के आपके portfolio में चाहे जितने भी stock बढ़ते चले गए, कोई फरक नहीं परा, क्योंकि वो equal balance हो गया, तो यह सब चीजें, अब मुझे ये बताओ, बीना सीखे समझे, हम सर्क किसी के कहे पैसा लगा देते हैं, वो सही या ये सही, और यही चीज के लिए थोरा सा time knowledge पे दे दो, थोरी सीजें knowledge पे दे दो, भाई, पैसा चप चप के बनेगा, आप पैसा market से बहुत आराम से बनेगा, लेकिन अब सवाल ये है, कि क्या कहानी यहीं खतम हो गई, यहाँ पर भी चक्कर है, आप में से कुछ active investor होंगे, कुछ passive investor होंगे, अब कहेंगे active कौन, passive कौन, active investor हो, जो अपने investment को track करते हैं, company के financial को देखते हैं, company के news को देखते हैं, किस तरीके से government की policy आ रही है, किस तरीके से sector वाई चल रहा है, जैसे आपने देखा न, still sector चला, फिर sugar चला, pharma चला, IT चला, तो यह उस तरीके से track करते हैं, passive वो, जो बस invest करते हैं और भूल जाते हैं, और 2-4 5 साल के बाद देखते हैं, वहाँ पर passive investor को सबसे जादा diversification की need है, क्यों, अलग-अलग sector रहेगा, तो एक तो कोई भी sector चलेगा, तो उनको सब का फायदा मिलेगा, चाहे return कम ही आए, क्योंकि equally divide है, लेकिन, जो active investor है, वो sector wise जो तेजी होती है, उसका फायदा ले सकते हैं, ज जो passive वाले हैं, उनके पास क्या है, diversification है, तो जब sugar चला, तो वो भी return देगा, pharma चला, वो भी return देगा, still sector चला, वो भी return देगा, भले return कम हो, इससे आपको picture clear हो गई होगी, सब की अपनी-पनी need है, और उनको वो need को समझना होगा, और उसके हिसाब से बात करनी होगी, और इसलिए आज सुबह सुबह ही मैंने Twitter पे एक post डाला था, क्या हम खुद से बात करते हैं, हमें खुद से बात करने की सबसे ज़्यादा जरूवत है, हम कौन हैं, हम क्या कर रहे हैं, ना कि सिर्फ सुना, किसी से और invest कर दिये, maximum लोग इस फर्क को समझ नहीं पाते हैं, जिसस सही return नहीं ले पाते हैं, या portfolio में ऐसे गंदे stock भर लेते हैं, जिसके बारे में बात करना भी बेकार हो जाता है, वो खुद सरम के मारे किसी को बतानी पाते हैं, और यह मैं personal experience बता रहा हूँ, कि कुछ लोगों के portfolio जब चेक वाते हैं, सर्थ portfolio नहीं बेजेंगे आपको, के पास cash होना चीए, कि market क्या है, तेजी मंदी का game है, अगर down आता है, और आपके पास quality stock हैं, तो आप अच्छे वाला stock नीचे में ले सको, जैसे 2020, कुरोना में down आया, लोगों के पास portfolio में सेर थे, लेकिन वो भाव, जो उन्हें सालों में कभी नहीं मिले थे, वो डर के मार या तो नहीं ले सके, बहुत लोगों के पास पैसे थे, इसलिए नहीं ले सके, और वो क्या केते, गले तक माल भरा हुआ है, अब कैसे लेते, अरे भाव्या, क्यूं गले तक माल भरते हो, हमेसा थोरा cash रखो, क्यूंकि सारे के सारे पैसे को एक ही बार में लगा देना, उस जाके तरीके से यूज करनी है और पैसे कमाने हैं कैसी लगी ये छोटी सी कोसिस लाइक कमेंट करके जरूर बताईएगा जिससे हम भी बहतर फायदा ले सके नेक्स्ट ऐसी ही कौन सी टॉपिक हम कवर करें वो भी कमेंट बॉक्स में बताईएगा थैंक यू सो मच